स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो CameraTuesday में। आज हम लोग बात करेंगे mobile को एज ए वीडियो camera कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले ये समझिए, आपको सबको पता होगा भाई mobile में वीडियो खींच सकते हो, तो समस्या क्या है, क्यों हर कोई अभी भी डीएसएलआर खरीदता है या मिररलेस खरीदता है या पूरा कैमकॉर्डर वकॉर्डर का व्यवस्था क्यों करना पड़ता है। आप ये समझिए, जब आपके पास हाई एंड एंड्रॉयड फ़ोन या हाई एंड आईफोन हो तब आपको वीडियो रिकॉर्ड करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। इसीलिए बहुत लोग ऐप, आईफोन खरीदते हैं क्योंकि आईफोन वीडियो फंक्शंस पहले फिक्स कर लिया, यानी कि आ, मतलब अगर आप आईफोन लेते हैं तो उसमें वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बाकी हाई एंड एंड्रॉयड में अब जाके वैसा हो गया कि ठीक है आप वीडियो कर सकते हैं, लेकिन मिड रेंज यानी कि बीस पच्चीस हज़ार के अंदर का जितना भी फ़ोन आता है भगवान भरोसे ही रहता है, अस्सी परसेंट टाइम काम कर सकता है। लेकिन अगर आप वीडियो बना रहे हो और आपकी रोज़ी रोटी आ रही है तो वो काफ़ी नहीं है। वो एकदम होना चाहिए कि ninety nine point nine nine percent कि कभी कभार गलती से नहीं काम किया ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वैसा नहीं होता है। तो यहाँ पर हम बात करें बजट एंड एंड्रॉयड फ़ोन को कैसे इस्तेमाल कर सकें। तो यह भी समझिए कि मेन समस्या क्या है, सारा technology है उसमें, वही प्रोसेसर लगा है, वही सेंसर लगा है जो बड़े वाले में लगा है या कुछ साल पहले बड़े वाले में लगता था। तो गड़बड़ क्या है, गड़बड़ है कि ऑटो मोड जो है इसका एकदम अनकैलिब्रेटेड है, यानी कि वो ऑटो फोकस कैप्चर कर लेता है कि हाँ यहाँ पे फोकस करना कर लिया, अब उसके बाद उसको भरोसा ही नहीं होता कि हम कर लिए हैं, हैं, मतलब पैनासोनिक का वो कॉन्ट्रास्ट डिटेक्ट जैसे ऑटो फोकस करने लगता है, मतलब जबकि फोकस लॉक हो चुका है वो बस रुकता नहीं है। फिर आपको ये काफ़ी लोगों को देखने वाले, और ऑटो फोकस के बाद ये भी होता है कि mobile में जो लेंसेज रहते हैं उसमें फोकस ब्रीदिंग बहुत ज़्यादा रहती है, यानी कि अगर आउट ऑफ फोकस थोड़ा सा भी हुआ तो आपका फ्रेमिंग चेंज होने लगता है। इसीलिए आप कई लोगों का देखेंगे mobile से आपको तुरंत ऐसे ही पता चलेगा mobile का है कि वो सांस ले रहा है, मतलब उसका फ्रेमिंग सांस ले रहा है, क्योंकि ऑटो फोकस बेचारा नहीं मेंटेन कर पा रहा है। सो ये सबसे कॉमन समस्या आपको mobile से वीडियो बनाने में आएगी। दूसरा आएगा कि आपका वाइट बैलेंस जो है चेंज होता है, खास करके अगर आप मान लीजिए टीवी मॉनिटर ये सब के आसपास हैं और उसमें कुछ डायनामिक चीज़ चल रहा है, बहुत अच्छा चांस है कि आपका mobile रो देगा वाइट बैलेंस में। उसका वाइट बैलेंस कभी ब्लू हो जाएगा, कभी ऑरेंज हो जाएगा, कभी येलो हो जाएगा, वो चेंज होता रहता है। तो ये काफ़ी मतलब जारिंग लगता है, यानी देख के तुरंत आपको क्या क्या कुछ बदल गया क्या, तो इसीलिए ये भी समस्या बन जाता है। फिर एक्सपो एक्सपोजर फ्लक्चुएशन, यानी कि आप एक्सपोजर लॉक कर लिए, मैंने ये सीन बनाया, सब चीज़ एकदम सही है, कुछ भी चेंज हुआ, आप camera के आगे पीछे भी आ गए, एक्सपोजर पगलाने लगेगा, ए भैया ईवी बढ़ा दो, ईवी घटा दो। तो इसी सब कारण से आप भरोसा नहीं कर सकते मतलब। और गलती से भी मेरे पता नहीं किसी कारण से मेरे चैनल में काफ़ी बच्चे लोग आ रहे हैं जो कि नहीं बच्चे मतलब अठारह से माइनस, पता नहीं कैसे आ जा रहे हैं, जबकि मैंने चैनल को सेट किया हुआ है कि like not for children, but आ जा रहे हैं। काफ़ी लोग यूट्यूब चैनल बना रहे हैं और वर्टिकल वीडियो बना रहे हैं, लाइक भाई इतना नहीं, ये नहीं चलेगा, वर्टिकल वीडियो नहीं चलेगा, सीधा सीधा यूट्यूब में तो नहीं चलेगा। तो ये सब समस्या है कि मतलब आपका ऑटो फोकस हंटिंग होता है, आपका वाइट बैलेंस चेंज होता रहता है, आपका एक्सपोजर फ्लक्चुएशन होता है।
तो हम लोग कर क्या सकते हैं? महंगा mobile फ़ोन लेना हर किसी के बस की बात नहीं है, लेकिन Apps अपडेट कर लेना है। तो Apps के केस में आप ये समझिए कि आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आपके mobile फ़ोन के camera में ढंग का मैनुअल मोड हो, यानी कि हर एक चीज़ को मैनुअली सेलेक्ट कर सकें, जैसे कि ऑटो फोकस को मैनुअल कर सकें, आप एक्सपोजर को लॉक कर सकें कि नहीं मैंने एक्सपोजर मार दिया तो मार दिया, आप चेंज मत करो, वाइट बैलेंस, जितना भी चीज़ मैनुअली आप छेड़छाड़ कर सकते हैं आपका काम उतना आसान हो जाएगा। आपको बस कंप्यूटर से हाथ हटा लेना है, कंप्यूटर तुमसे ना हो पाए तुम छोड़ दो। अगर आप ये कर पाते हैं आपका mobile बाकायदा अच्छा फ़ोटो खींचने लगेगा, बाकायदा अच्छा वीडियो camera बनाने लगेगा। फ़ोटो में आजकल वो पहुंच गया, फ़ोटो में अब आपको ऐसा नहीं कि नहीं आईफोन होगा तभी काम है, फ़ोटो में आपको दिक्कत नहीं हो रहा है, लेकिन बस वो ये वीडियो रिकॉर्डिंग में आपका मतलब सांस लेने लगता है camera, फोकस हुआ कि नहीं, फोकस हुआ कि नहीं, फोकस हुआ कि नहीं, मतलब बार बार ब्रीथ कर रहा है, आईएसओ चेंज हो रहा है, एक्सपोजर अपना समझ के चेंज हो जा रहा है। तो मैनुअल मोड आपका फ्रेंड है। तो हिसाब ये समझिए कि जनरली 90% फ़ोन में सस्ते मॉडल में ढंग के मैनुअल मोड नहीं होते, और एंड्रॉयड में कभी भी कोई मैन्युफैक्चरर बैठ के नहीं कहता ठीक है हम फ़ोन बनाए उसको पॉलिश करते, कभी कोई नहीं करता, बस बना दिए अच्छा नया कचरा बनाओ, फिर और कचरा बनाओ, फिर और बनाओ। जैसे सैमसंग का 10 से 20 हज़ार के रेंज में 35 mobile फ़ोन आते हैं, इसीलिए उसका एक भी चीज़ में पॉलिश नहीं है। तो वो तो आप नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि सारी कंपनी कोई बैठ के ढंग से बना, किसी का भी नहीं होने वाला। लेकिन अगर वैसा है कि आपको camera में मोड, मैनुअल मोड नहीं मिला, तब आप क्या करें? आपके पास Apps और ऑप्शन हैं अवेलेबल, लेकिन एक बात समझें, क्योंकि एंड्रॉयड फ्रैगमेंटेड है, हर की कोडिंग अलग से की जाती है, हर का हार्डवेयर अलग होता है, प्रोसेसर अलग होता है, तिगड़म अलग होते हैं, तो आपको एक ऐसा ऐप मैं नहीं बता सकता कि ये ऐप लगाइए आपका काम खत्म हो जाएगा। ऐसा काम कभी नहीं करेगा, चाहे वो दुनिया का सबसे पॉपुलर ऐप हो सकता है, आराम से हो सकता है कि सबको काम कर रहा है, आप जैसे लगाए यार मेरा mobile में नहीं काम कर रहा। तो ये बात समझना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि एंड्रॉयड में बहुत सारा वेराइटीज़ आता है, Apps के भी वैरायटी बहुत सारे आते हैं, और कुछ आपके लिए काम करेगा, कुछ किसी और के लिए काम करेगा। इसीलिए बस सीधा सीधा मत कह दीजिएगा कि अरे ये ऐप जो है ना ये एकदम कचरा ऐप है। वो अगर उसका रेटिंग है अच्छा, यानी कि काफ़ी लोगों को सक्सेसफुल काम कर चुका है। तो एग्जाम्पल के तौर पे बहुत सारे हाई एंड Apps जो हैं, जिसमें फ्री के मैं बारे में बात कर रहा हूँ, वो आपको कंट्रोल दे देंगे, पूरा का पूरा कंट्रोल दे देते कि भैया आप छिड़कानी करो, आपको जो चेंज करना है, जैसे एक्सपोजर लॉक कर दो, ऑटो फोकस लॉक कर दो, वाइट बैलेंस लॉक कर दो। मतलब मैं ये, इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ, हेज कैम 2 का इस्तेमाल कर रहा हूँ, उसमें कुछ नहीं करता, जैसे मेरा सीन सेटअप हो जाता है, एक बटन है टुक कर दे डिसेबल ऑटो, और कुछ नहीं करना। मैंने सीन सेटअप कर लिया, हो गया, मैं यहाँ रिकॉर्डिंग कर, डिसेबल ऑटो काम कर रहा। अब वो नहीं हक बकाएगा कि फोकस करना है, फोकस करना है, वाइट बैलेंस चेंज करना है, ये कुछ नहीं, शांति से मैंने एक बार सेट कर लिया, लॉक कर दिया, चलो काम खत्म। तो ये बात समझना बहुत ज़रूरी है। तो दो अच्छे एप्लीकेशन से आपको काफ़ी बार मार्केट में नाम आएगा, हेज कैम 2 जो मेरे mobile में अच्छे से काम किया है, और ओपन कैम। ये ओपन कैम बहुत पहले से चल रहा है, मतलब काफ़ी साल से, मतलब 2012 से ही चलते आ रहा है, और ये ओपन सोर्स है, तो काफ़ी लोग इसी का कोड उठा के इसमें और बटर मसाला लगा के और बेटर Apps भी बना लेते हैं। तो कई बार हो सकता है कि आपको कोई ऐप मिल रहा है जो ओपन कैम से बेटर चल रहा है, लेकिन उसका कोर Open Camera वाले से ही उठाया गया हो।
तो ये सब काफ़ी अच्छा आपको ऑप्शन देता है। लेकिन एक बात ध्यान रखें, चूँकि आजकल mobile फ़ोन में कुछ ज़रूरत से ज़्यादा कैमरे आने लग गए हैं, मतलब फ्रंट एंड बैक सारे mobile फ़ोन कर लेते हैं, लेकिन ये नहीं कर पाता है, क्या बोलते हैं, extra cam, ultra wide cam आपका हो गया, टेलीफोटो कैम, ये सब जनरली नहीं इस्तेमाल हो पाता, ये सब का ऐप लिखा नहीं गया था उस हिसाब से। तो ये बात ज़रूर समझे। तो आपका प्राइमरी camera काम करेगा, लेकिन जो सेकेंडरी एड ऑन रहते हैं वो सब काम नहीं करेगा। और ये समझिए कि ये सब चूँकि एप्लीकेशन आप सीधे बाईपास कर रहे हैं गूगल को, तो इसमें एपीआई चेंज किया जाता है। एपीआई अगर आप चेंज कर रहे हैं तो प्लीज़ टाइम लेके टेस्टिंग कर लीजिए, क्योंकि कई बार होगा कि आपने एपीआई चेंज, जैसे मेरे साथ हुआ ओपन कैम के साथ एपीआई चेंज किया, वो वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा था, लेकिन वीडियो मतलब मैंने पाँच सेकंड का वीडियो बनाया, वीडियो देख रहा हूँ टाइम दिखा रहा है एक, एक हज़ार घंटे का वीडियो बन गया, मतलब नहीं हैंडल कर, करप्शन हो रहा था कहीं पे। तो इसीलिए टाइम लेके टेस्टिंग कीजिए। अगर आप ये सब ऐप को लेना चाहते हैं, इसमें सबका काम करेगा, आपका फ़ोन को कोई नुकसान नहीं होने वाला, बस आपको टाइम लेके टेस्टिंग करना होगा। और मैं ओपन कैम को अभी दोबारा फिर से कोशिश करूँगा इसको ठीक करने की, क्योंकि इसमें एक फंक्शन मुझे मिल गया, मुझे एकदम मैनुअल फोकस विद स्लाइडर। मुझे हेज कैम में तो सिर्फ लॉक का ऑप्शन मिल पा रहा था, लेकिन ओपन कैम में मुझे पूरा ऑप्शन मिल जाएगा, मैं स्लाइड कर पा रहा हूँ फोकस। तो यही समझिए कि ये ऐप आपको आपके mobile फ़ोन पे कंट्रोल देता है कि अब आप भरोसेमंद तरीके से ढंग से वीडियो बना सके, जहाँ पे वो सारे ऑटोमेटिक फंक्शन बता। और कई बार आप ऐसा हो सकता है कि mobile का ऑटो फोकस बम बम है, लेकिन उसका एक्सपोजर उछल रहा है। आप इसमें ऐसा भी कर सकते हैं, भैया सिर्फ एक्सपोजर तुम बहुत उछल रहे हो, उसको बंद कर दो, बाकी सारा चीज़ चलता रहेगा। तो इसीलिए बोल रहा हूँ, ये सब ऐप आपको काफ़ी अच्छा कैपेबिलिटी दे सकता है अगर आपको प्रोफेशनली वीडियो बनाना है कि जिस पे आप भरोसा कर सकें। अब बात करते हैं mobile फ़ोन का सेंसर होता है छोटा। आप सबसे छोटा camera भी लें जो इंटरचेंजेबल लेंस होगा, उसमें जनरली आपको माइक्रो फोर थर्ड मिलेगा या ए पी एस सी मिलेगा। ये सब काफ़ी बड़ा सेंसर होता है, मतलब आप खुले आंख से देख सकते हैं। Mobile में अब जाके इतने बड़े सेंसर आए जो खुले आंख से दिखेगा, वो भी बहुत छोटा सा होता है। तो इसीलिए समझना है कि सेंसर फिजिक्स पे चलता है, जितना बड़ा उतना ज़्यादा लाइट गैदरिंग एरिया होगा, सरफेस एरिया, वो मैथमेटिक्स है तो उसको नहीं छेड़ा सकता। सरफेस एरिया अगर छोटा है, कम लाइट कलेक्ट कर रहा है, सरफेस एरिया ही छोटा है भाई, वो करेगा तो करेगा क्या। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं इसको बेटर बनाने के लिए, सीधा लाइट डालिए। Mobile सेंसर छोटा होता है, इसको कोई छेड़खानी नहीं की जा सकती, तो आप लाइट कंपलसरी हो जाता है। जैसे कि मान लीजिए आपके घर में एक ट्यूब लाइट है, एक ट्यूब लाइट पे एक अच्छा फुल फ्रेम camera बम बम वीडियो बना देगा, लेकिन mobile नहीं कुछ दिखा पाएगा। तो जैसे कि ड्रॉ विद जाजा करके एक तो काफ़ी बहुत पहले मैं देखता था, जिस टाइम मैं आर्टिस्ट था उस टाइम देखता था उनका चैनल, वो वेबकैम से शुरुआत की थी। उनका वेबकैम हमेशा सबको लगता है अरे यार बड़ा बढ़िया वीडियो आ रहा है वेबकैम से, पच्चीस छब्बीस तो लाइट लगाया हुआ था। तो वैसे ही समझिए कि अगर आपका छोटा सेंसर भी है, आप उससे बहुत अच्छी क्वालिटी का वीडियो निकाल सकते हैं अगर आप उसको लाइट दे सकें। तो आपको बस वही करना है, आप लाइट अपना समझ के लिए आपका बजटिंग कर रहे हैं कि नहीं मैं यहाँ पे ये काम कर रहा हूँ, लाइट के लिए पैसा अलग से ढंग से रखे रहें। और एलईडी ट्यूबलाइट काफ़ी कम दाम में काफ़ी ज़्यादा ल्यूमिनेंस काफ़ी बड़े एरिया में देता है, क्योंकि आप जैसे बहुत सारा लाइट होता है जो स्पॉट लाइट टाइप समझ लिया होता है, भले उसमें छोटे छोटे एलईडी रहते हैं लेकिन उसका लाइट काफ़ी हार्श आता है और डिफ्यूजर नहीं होता, सस्ते दाम में नहीं होता। अगर आप एलईडी ट्यूब लेते हैं तो उसमें पहली बात तो वो इतना बड़ा एरिया में देता है तो लाइट तो पहले ही स्प्रेड हो गया। दूसरा, एलईडी के ऊपर एक कवरिंग रहती है जो उसको और डिफ्यूज़ कर देता है। मेरे केस में जैसे आप ये सीन जो देख रहे हैं, ये सीन लिट हुआ है छः एलईडी बीस वाट के एलईडी से चल रहा है, मतलब हमारा एक सौ वाट का है सिस्टम है।
तो समझ लीजिए कि मतलब ये आपको काफ़ी अच्छा लाइट का ऑप्शन कम बजट में, मतलब बिना दस बारह हज़ार रुपया लगाए अच्छा खासा ब्राइटनेस दे देता है। आप सिस्का का ले सकते हैं, जिसका लेना है आपको, जो एलईडी लेना है, एलईडी ट्यूब सबसे बेस्ट रहता है स्टार्टर के लिए। और आप उसको और तिकड़म भी कर सकते हैं। जैसे मेरे केस में तो एक बड़ा सा ब्लॉक बनाया हुआ है वहाँ पे, कुछ लोग कहते हैं कि एक थोड़ा उधर लगा दो, एक थोड़ा सा पीछे, आप थोड़ा सा क्रिएटिव हो सकते हैं, अपना समझ के इसमें छेड़खानी कीजिए, एक्सपेरिमेंट कीजिए। और लिख के दे सकता हूँ, camera अपग्रेड करने से ज़्यादा फीचर आपको इसी में आएगा। आप mobile से ऐसा वीडियो बना सकते हैं सिर्फ लाइटिंग में मेहनत करके कि लोग को लगे कि नहीं यार ये अच्छा है, और आपका मतलब इंटरचेंजेबल लेंस camera वाला जो कि मतलब नॉन प्रोफेशनली किया गया, आप तुरंत उससे ऊपर निकल जाएंगे। तो प्लीज़ ध्यान रखें, लाइट से बहुत मेहनत करें। आप जितना ज़्यादा लाइट डाल सकते हैं बम बम हो जाएगा। Mobile का सेंसर को बहुत छोटा सरफेस एरिया में काम करना रहता है, बहुत छोटे एपर्चर में काम करना रहता है, वो नहीं कर पाता है, कितनों हाई ताबा कर पाए वो कर ही नहीं सकता। तो लाइट उसका सबसे इंपॉर्टेंट सोल्यूशन है, जितना लाइट आप लगाएं उतना बम बम हो जाएगा। अब बात करते हैं Audio का। वीडियो का 60% सीधा Audio होता है। हमारा दिमाग जो, मतलब ह्यूमन ब्रेन जो है इस तरह से बनाया गया कि अगर उसको सब चीज़ समझ में आ रहा है वो सॉल्व कर लेता है, वो फिल इन द ब्लैंक्स कर लेता है, लेकिन अगर समझ में नहीं आ रहा है आपको स्ट्रेस आने लगता है। इसीलिए वीडियो में जिसमें Audio ख़राब हो नहीं या फोकस थोड़ा सा ही आउट ऑफ हो, आपका दिमाग समझ नहीं पाएगा कि हो क्या रहा है, उसको फ्रस्ट्रेशन होने लगता है कि भाई क्या हो क्या रहा है। तो इसीलिए Audio पर पूरा ध्यान दिया जाता है। और Audio में माइक का सीधा लॉजिक होता है, माइक आपके जितना नज़दीक रहेगा उतना बम बम रहेगा। जैसे कि मेरा camera काफ़ी दूर है मेरे से, मतलब हमको चल के आना पड़ेगा, लेकिन अगर हम जैसे मैंने जूम एच वन एन का इस्तेमाल कर रहा हूँ, अगर camera के ऊपर रख देता क्या वो रिकॉर्डिंग कर पाता? हाँ। क्या वो रिकॉर्डिंग camera के इनबिल्ट से अच्छा होता? हाँ होता, आ, लेकिन वो उतना अच्छा नहीं होता क्योंकि माइक बहुत दूर है। माइक जितना नज़दीक आपके रहेगा उतना अच्छा होगा। मेरे केस में माइक यहाँ पे है, जस्ट सीधा सीधा। पहले तो मैं लेवलियर इस्तेमाल कर रहा था, जैसे सब लोग ये बोया का इस्तेमाल करते हैं, टेक्निकल गुरुजी भी यही इस्तेमाल करते हैं आ, थे, तो मतलब अब पता नहीं अब कर रहे हैं कि नहीं। मैंने भी इस्तेमाल किया, एक साल चला, लेकिन उसका डेड हो गया। फिर मैंने उसको नया नहीं खरीदा, बस इसे डायरेक्ट जूम एच वन एन का इस्तेमाल करने लगा। और यहाँ पे पूरा अच्छा खासा फोम मैट्रेस लगा हुआ है दो ठो, ताकि एको कम हो जाए। तो ये सब समझिए कि माइक के केस में फिजिक्स एकदम सिंपल है, क्वालिटी से उतना फ़र्क नहीं पड़ता। माइक आपके चेहरे से कितना नज़दीक है उस पर है, मतलब अगर माइक यहाँ पे है, सस्ता सस्ता माइक्रोफोन भी बहुत अच्छा है, इसीलिए लेवलियर के पीछे लोग इतना पैसा खर्च करते हैं कि माइक बगल में यहाँ पे तो एकदम अच्छा क्वालिटी का Audio आएगा। तो ये समझिए लेवलियर माइक्रोफोन से आप ले सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आप थोड़ा कन्वीनियंट, थोड़ा सा इधर उधर चल फिर सकें, थोड़ा सा डायनामिक रहें, तो वायरलेस भी ले सकते हैं। और फिर बात होता है वायरलेस कनेक्ट कैसे करें। बहुत सारी कंपनी डेडिकेटेड Mobile के लिए माइक्रोफोन बनाने लगी है, लेकिन वो उतना अवेलेबल नहीं है और ना ही उसकी क्वालिटी प्रोफेशनल लेवल की है, मतलब जो एकदम जिस पे मूवीज़ बनाई जाती है उस लेवल की नहीं आती। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपके mobile फ़ोन में हेडफोन पोर्ट है तो उसमें चांसेस है कि आपका अभी भी फोर पोल वाला three point five M M jack है, यानी कि उसमें एक पोल हेडफोन के लिए, मोनो हेडफोन बोल रहा हूँ, माइक्रोफोन के लिए, मोनो माइक्रोफोन आराम से लगेगा। तो आपको ऐसे ब्रेकआउट केबल आराम से मिलेंगे मार्केट में, पच्चीस से तीस रुपये का ब्रेकआउट केबल में आप कोई भी माइक्रोफोन लगा सकते हैं। आप इसमें बोया वाला लगा सकते हैं। बोया वाला केस में तो इन्होंने जिन्होंने मैन्युफैक्चर किया उसमें खुद ही एक स्विच दिया हुआ है कि वो स्विच आप लगाएंगे और लिखा रहता है camera या स्मार्टफोन, स्मार्टफोन करेंगे वो सीधे उस पोल में सिग्नल भेजने लगे जिसमें आपका माइक्रोफोन होता है Mobile के लिए, तो वो उसमें आराम से रिकॉर्डिंग हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं रहेगा। या मान लीजिए आपको वायरलेस रोड गो प्रो लेना है, गो प्रो बोल रहा हूँ, वायरलेस गो लेना चाह रहे हैं रोड का, काफ़ी अच्छा इक्विपमेंट है वो, लेकिन आपको सीधे three point five M M jack देता है, वो आप लगा नहीं सकते mobile फ़ोन में, उड़ा देगा, क्योंकि वो जहाँ से एक्सपेक्ट कर रहा है और स्पीकर चलाने का वहीं पर वो माइक्रोफोन का फीड आ जाएगा, उड़ जाएगा, दोनों में से एक चीज़ तो उड़ेगा। तो ये आपको ब्रेकआउट स्प्लिटर लेना पड़ेगा, इसे कहा जाता है ये three point five M M headphone plus mic audio splitter, तीस से पैंतीस रुपये का मिलता है। तो ये स्प्लिटर लेके आप आराम से ऐसा कर सकते हैं कि भैया आराम से हमारा मतलब माइक्रोफोन कनेक्ट कर दो, वायरिंग कर सकते हो। और अगर मान लीजिए आपको रिकॉर्डर खरीदना है, जैसे जूम एच वन एन है, तो इसमें भी हेडफोन आउट है, आप हेडफोन आउट आराम से इसमें लगा सकते हैं माइक इन में, कि आपका जूम एच वन एन या ऐसा कोई भी पोर्टेबल रिकॉर्डर प्रॉपर माइक्रोफोन की तरह बिहेव करे। तो समझिए ऑडियो में आप काफ़ी मेहनत कर सकते हैं। अब अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है, कुछ मज़ा आया है, तो लाइक कर दें, और मैं कहूँगा अगर आप लोगों का रिक्वेस्ट आया तो मैं पार्ट टू भी बनाऊँगा जिसमें और थोड़ा टेक्निकल डिटेल में जाऊँगा, क्योंकि ये सरफेस लेवल है, मैं यहीं पे लोगों को फेल होते देख रहा हूँ तो आगे जाने का तो मन ही नहीं कर रहा। लेकिन अगर आप लोग को इंटरेस्ट है और अगर मुझे दस कमेंट आता है कि पीवीसी पाइप से mobile के लिए एक आर्म, camera आर्म बनाओ, तो मैं बना दूंगा। मुझे, मैंने डिज़ाइन कर लिया है, लेकिन मेरे पास कोई इंसेंटिव नहीं है बनाने का, मेरे पास मेरा camera का ट्राइपॉड रखा हुआ है। लेकिन अगर आ जाता है रिक्वेस्ट कि मतलब दस लोग का आना चाहिए कॉमेंट कि बनाइए पीवीसी पाइप से, और आप लोग में से जो लोग मेरा science थर्सडे का देखे, हमने पीवीसी पाइप से पहले ही एक वायर एक्सटेंशन बना दिया, थोड़ा समझदारी आ गई है उसमें। तो अगर आप लोग का आता है तो मैं एक स्टैंड बना के दिखा दूंगा जो कि काफ़ी सारा चीज़ कर पाएगा, ट्राइपॉड से तो बेटर होगा लेकिन थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। तो वो आप लोग पे चाहते हैं देखना तो कमेंट लिख दीजिए पीवीसी पाइप से camera आर्म बनाओ। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन mobile को as a proper video camera कैसे इस्तेमाल करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों से शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट की जवाब देने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।